हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका scientech biology में। दोस्तों, ह्यूमन बॉडी की सारी कार्यप्रणाली उनके ब्रेन पर ही निर्भर करती है। हर एक छोटे से छोटा काम हो या चाहे फिर कोई बड़ा काम, सारे डिसीजन दिमाग के जरिए ही होते हैं। कभी-कभी ब्रेन की कार्यक्षमता बुरी तरह से प्रभावित हो जाती है और लोगों को किसी न किसी प्रकार की मानसिक बीमारी का सामना करना पड़ता है। इस दौरान लोगों के कार्य करने की क्षमता के साथ साथ उनके बिहेवियर और उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बुरी तरह अफेक्टेड हो जाती है। Mental health में हमारे इमोशनल, साइकोलॉजिकल और सोशल वेलबींग शामिल है। यह प्रभावित करता है कि हम कैसे सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं और कैसे कार्य करते हैं। आपका Mental health उम्र बढ़ने के साथ बदलता चला जाता है। Mental health से एक व्यक्ति को अपने एबिलिटी का पता चलता है, उसके भीतर सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है कि वे जीवन में तनाव से सामना कर सकता है और अपने वर्क या एक्शन से अपने कम्युनिटी के विकास में योगदान दे सकता है। mental disorder व्यक्ति के health related behaviour, judgments, regular exercise, पर्याप्त नींद आदि को प्रभावित करता है और शारीरिक रोगों के खतरे को बढ़ाता है। Mental illness के कारण ही व्यक्ति को अनएम्प्लॉयमेंट, बिखरे हुए परिवार, गरीबी, नशीले पदार्थों का सेवन और संबंधित अपराध का सहभागी बनना पड़ता है। अगर किसी व्यक्ति का Mental health सही रहेगा तो उसका जीवन भी सही रहेगा। इसीलिए हम आपको अपने इस वीडियो में mental disorder से जुड़े हर पहलू के बारे में विस्तार से बताएंगे जो आपके mental health को बेहतर बनाने में मदद करेगा। पर आइए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि mental illness क्या होता है। दोस्तों, mental illness एक ऐसी बीमारी होती है जो किसी भी व्यक्ति के थॉट, फीलिंग्स, मूड और बिहेवियर्स आदि में बदलाव ला देता है। डिप्रेशन, तनाव, bipolar disorder भी इसी मानसिक बीमारी का एक हिस्सा है। ऐसी सिचुएशन अगर लगातार कुछ समय तक बनी रहती है तो वह किसी इंसान की डेली रूटीन को निगेटिव रूप से बदलने लगती है। Mental health हमारे पूरे स्वास्थ्य पर पॉजिटिव और निगेटिव दोनों परिणाम दिखाती है, बशर्ते यह इस बात पर निर्भर करती है कि हमारी Mental health कितना ठीक तरह से काम करती है और कितने ठीक तरह से नहीं। उदाहरण के लिए देखा जाए तो Mental health से जुड़ी कुछ समस्याएं जैसे कि depression के कारण हमें कई प्रकार की फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा अगर यह लंबे समय तक बना रहे तो स्ट्रोक, टाइप टू डायबिटीज और हार्ट डिजीज का खतरा भी बढ़ जाता है। अपने लाइफ के दौरान अगर आप Mental health प्रॉब्लम्स को फील करते हैं तो इसके बारे में जानना, डॉक्टर की मदद लेना और इलाज करवाना बेहद जरूरी हो जाता है, क्योंकि ये आपके थॉट, मूड और बिहेवियर को अफेक्ट कर सकते हैं। ऐसे कई अन्य कारण भी है जो कि Mental health प्रॉब्लम्स में कंट्रीब्यूट करते हैं, जिनमें बायोलॉजिकल फैक्टर जैसे कि जिन या ब्रेन में प्रेजेंट केमिकल्स, Mental health का family history, life experience, depressive environment, childhood trauma, stressful event of life, negative thought, unhealthy lifestyle, abusing drugs and alcohol और treatment with some chronic disease शामिल है। दोस्तों, प्रत्येक mental disease के अपने अपने symptoms होते हैं। हालांकि कुछ कॉमन वार्निंग साइंस या सिम्टम है जो आपको अलर्ट कर सकते हैं कि आपको किसी प्रोफेशनल मदद की आवश्यकता है, जैसे कि ज्यादा सोचना, एंग्जाइटी और घबराहट, पर्सनालिटी चेंज, खाने या सोने के पैटर्न में बदलाव होना, प्रॉब्लम्स और डेली एक्टिविटीज को करने में असमर्थता होना, ज्यादा चिंता करना, लंबे समय तक डिप्रेशन और उदासीनता, ज्यादा गुस्सा करना या वायलेंट बिहेवियर का होना, सुसाइड के बारे में सोचना या खुद को नुकसान पहुंचाना और बहुत ज्यादा मूड स्विंग होना। दोस्तों, इन सब के अलावा भी कई और symptoms होते हैं जो अलग-अलग mental disorder में देखने को मिलता है। दोस्तों, आइए अब कुछ mental illness को डिटेल में जानते हैं।
एंग्जाइटी डिसऑर्डर। दोस्तों, एंग्जाइटी डिसऑर्डर mental disease का सबसे कॉमन टाइप है। इन स्थितियों वाले लोगों में गंभीर भय या चिंता होती है जो सर्टेन ऑब्जेक्ट या सिचुएशन से संबंधित होती है। यह चल रही चिंता और तनाव शारीरिक लक्षणों के साथ हो सकता है, जैसे कि बेचैनी, किनारों पर महसूस करना या आसानी से थकावट, ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई, मसल्स में तनाव या स्लीपिंग प्रॉब्लम होना। दोस्तों, एंग्जाइटी डिसऑर्डर भी कई टाइप्स के हो सकते हैं, जैसे कि जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर। दोस्तों, इस तरह के एंग्जाइटी डिसऑर्डर में लगातार और अत्यधिक चिंता शामिल होती है जो आपके डेली एक्टिविटीज को इफेक्ट करती है। एंग्जाइटी डिसऑर्डर का दूसरा टाइप है पैनिक डिसऑर्डर। इस तरह के एंग्जाइटी डिसऑर्डर बार बार होने वाले पैनिक अटैक, फिजिकल और साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस का एक जबरदस्त कॉम्बिनेशन है। इसके कई लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि हार्ट बीट का बढ़ जाना, एक्सेसिव स्वेटिंग का आना, सांस की तकलीफ महसूस करना और डिजीनेस का होना। इसमें तीसरा टाइप है फोबिया का होना। दोस्तों, फोबिया एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट, सिचुएशन या गतिविधि का अत्यधिक और लगातार फियर है जो आमतौर पर हानिकारक नहीं होता। एंग्जाइटी डिसऑर्डर में एक और टाइप सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर होता है, जिसमें व्यक्ति को शर्मिंदगी, अपमानित, अस्वीकार किए जाने या सामाजिक संबंधों में कमी देखने के बारे में ज्यादा चिंता और असुविधा होती है। इस तरह के इलनेस वाले लोग स्थिति से बचने के लिए सार्वजनिक स्थानों पर जाने, बोलने और नए लोगों से मिलने और सार्वजनिक रूप से खाने पीने से अत्यधिक डरते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट Mental illness का नाम है मूड डिसऑर्डर। मूड डिसऑर्डर वाले लोगों के मूड में बहुत जल्दी बदलाव आता रहता है। इसके भी कई प्रकार हो सकते हैं, जैसे कि मेजर depression. इस डिसऑर्डर के साथ एक व्यक्ति लगातार लो फील करता है और उसका मूड हमेशा खराब रहता है और उन एक्टिविटीज और इवेंट्स में रुचि खो देता है जो पहले से आनंद लेते थे। वे लंबे समय तक निराश या अत्यधिक उदास महसूस करता है। bipolar disorder. दोस्तों, bipolar disorder मूड डिसऑर्डर का दूसरा टाइप है, जिसमें व्यक्ति अपने mood, energy level, activities level और दैनिक जीवन को जारी रखने की क्षमता में अनयूजुअल चेंजेस का अनुभव करता है। अच्छा महसूस करने पर वो बहुत ज्यादा एनर्जेटिक हो जाते हैं, जबकि लो मूड होने पर डिप्रेशन में चले जाते हैं। दोस्तों, अगला मेंटल डिसऑर्डर है schizophrenia. दोस्तों, schizophrenia एक या कई Mental illness का एक ग्रुप है जिसे समझना काफी मुश्किल है। schizophrenia के लक्षण आमतौर पर 16 से 30 साल की उम्र के बीच विकसित होते हैं। ऐसे व्यक्ति के विचार कई बार टूटे हुए और खोए हुए से होते हैं। ये लोग उन चीजों को भी अपने आसपास महसूस करते हैं जो कि सच में दुनिया में है ही नहीं। schizophrenia के नकारात्मक और सकारात्मक लक्षण है। सकारात्मक लक्षणों में भ्रम यानी कि डिल्यूशन, थॉट डिसऑर्डर और हेलुसिनेशन शामिल है, जबकि नकारात्मक लक्षणों में लैक ऑफ मोटिवेशन और खराब मूड शामिल है। दोस्तों, mental health से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या से बचे रहने के लिए सबसे पहले आपको अपने खान पान पर विशेष ध्यान देना चाहिए ताकि आप किसी भी प्रकार की बीमारी से सुरक्षित रहें। किसी भी बीमारी से सफर होने के कारण लगातार आप उस बीमारी के बारे में सोचते रह सकते हैं और आपके दिमाग पर निगेटिव इफेक्ट ही हावी रहेगा, जिसका असर आपके mental health पर होगा। दोस्तों, mental health से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की समस्या से बचे रहने के लिए आपको ब्रेन बूस्टर फूड्स का सेवन करना चाहिए। इन फूड्स में nuts, dark chocolates, pumpkin seeds, broccoli, हल्दी, ब्लूबेरी, फैटी फिश जैसे खाद्य पदार्थ शामिल है।
इनका आप नियमित रूप से सेवन कर सकते हैं, जो आपकी Mental health को दुरुस्त रखने में काफी मदद करेंगे। दोस्तों, आइए Mental health को बेहतर बनाने के लिए कुछ टिप्स को जान लेते हैं। दोस्तों, हमेशा दूसरों से जुड़े रहें और अपने आप को अलग ना समझें। हमेशा पॉजिटिव सोचें, शारीरिक रूप से सक्रिय रहें, दूसरों की मदद करते रहें, पर्याप्त नींद लें, हेल्दी डाइट लें, खासकर मूड को बेहतर बनाने वाली चीजों को खाएं। इसके अलावा अल्कोहल, स्मोकिंग और ड्रग से बचें, स्ट्रेस ज्यादा ना लें, बहुत ज्यादा सोचना बंद करें, एक्सरसाइज और योग करें। हमेशा ऐसा कुछ करें जिससे आपका मन लगा रहे और आप खुश रहें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी को आप समझ गए होंगे। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।